हाय फ्रेंड्स, मैं हूं दानिश अहमद और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel the gun geek. आज मैं आपको ब्रूनो मॉडल 2 और इंडियन ऑर्डिनेंस की पॉइंट टू टू राइफल की boltassembly के बारे में बताऊंगा। मैं आपको बताऊंगा कैसे इसको डिसअसेंबल और असेंबल करते हैं।
ये है complete boltassembly Brno model 2 और Indianordnance की पॉइंट टू टू की। इसमें आपको ये पिन दबाना है, स्विस आर्मी नाइफ या टूल लेके उसकी मदद से इस पिन को आप नीचे की तरफ प्रेस करेंगे और इसका ये लॉक आप बाहर की तरफ निकालेंगे। ये लॉक इसका निकालने के लिए आप पहले बोल्ट हैंडल को घुमा देंगे। इसमें एक यू शेप का छोटा सा बना होता है, उसको आप लॉक के नीचे लाएंगे और इस पिन को प्रेस करके उस लॉक को आप ऊपर की तरफ खींचेंगे। तो ये देखिए ये कैसे इसका लॉक बाहर आ गया। ये इसका हो गया लॉक, ये इसका पिन है, ये इसकी फायर पिन है और ये बोल्ट हैंडल है और ये बोल्ट की हाउसिंग है। इसके, अ, फायर पिन के अंदर स्प्रिंग होती है जिसको आप ऐसे बाहर निकालेंगे और इस स्प्रिंग को आप साफ़ करके फिर से लगा सकते हैं या अगर किसी की डैमेज हो गई तो चेंज कर सकता है। अब हम आपको इसको असेंबल करना सिखाएंगे। सबसे पहले आप स्प्रिंग लगाइए फायर पिन के अंदर, फिर आप इसकी बोल्ट की हाउसिंग लेके उसमें आप एक बार अंदर तक इसको फिट करके देख लीजिए कि सीधा है कि नहीं है। ये आपका फायर पिन यहाँ से दिखनी चाहिए जहाँ से ये एमुनेशन पे हिट करती है। फिर आप इसको फायर पिन को बाहर निकालिए। बोल्ट की हैंडल सबसे पहले आप अंदर डालेंगे। जैसे ही आप बोल्ट की हैंडल अंदर डालिए और उसका यू इस होल के सामने रख के और उसी सीक्वेंस में इस फायर पिन को आप अंदर डालेंगे। तो आप देखिएगा कि, अ, जब इसका लॉक लगाएंगे तो इसके लॉक में भी एक अंदर होल बना हुआ है जो इस होल के अंदर मैच करना चाहिए। जब ये दोनों होल मैच करेंगे तभी आपका लॉक इसके अंदर फिट हो पाएगा। तो इस, इस लॉक को हम इस पे रख के और स्विस आर्मी टूल की मदद से इसको अंदर पुश करते हैं और थोड़ा सा ये हार्ड होता है तो इसको टेक्निकली अगर कोई आपके पास एक और हेल्पिंग हैंड है तो आप उस, इसको पुश करके आप उससे मदद ले सकते हैं कि इसको वो इसके अंदर फिट कर दे, वरना आप अकेले भी कर सकते हैं। इसमें कोई बहुत मेहनत नहीं लगती है, बस इसको पुश करके आराम से, और इस लॉक को ज़रा सा आप हिलाइएगा और ये लॉक अंदर फिट हो जाएगा उसके अपने जगह पे। और ये देखिए ये लॉक जैसे फिट हो गया, इसको ज़रा सा हिलाइए, इसका जो एक बना हुआ है सिस्टम उसमें ये ऑटोमेटिकली बैठ जाता है। ये देखिए ये एकदम इसके स्ट्रेट बैठ गया। अब आप बोल्ट हैंडल को घुमा के आप उसको अपनी जगह पे ला के छोड़ सकते हैं। ये देखिए आपकी पूरी boltassembly कम्प्लीटली असेंबल हो गई।
तो दोस्तों आपने देखा कैसे मैंने एक स्विस आर्मी की टूल की मदद से इस बोल्ट को खोल के डिसअसेंबल करके उसके बाद इसको मैंने फिर से असेंबल किया। ये बहुत आसान है, ये आप अपने घर पे भी कर सकते हैं। ये जब भी आपका फंस के चलने लगे या इसमें कोई स्प्रिंग ख़राब हो या इसकी फायर पिन टूट जाए तो आप इसको बहुत ईजिली खोल के इसको अपने से आप रिपेयर कर सकते हैं। और आपको मैं बता दूं कि Brno Mod 2 और .22 की Indianordnance की rifle दोनों का मैकेनिज़्म ऑलमोस्ट सेम है, दोनों का बोल्ट मैकेनिज़्म सेम है, दोनों उसी तरीके से खुलेंगे और वैसे ही ये फिर से असेंबल किए जाएंगे। तो मैं आशा करता हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। आगे आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए। Thank you.